तो फ्रेंड्स, आपने खाटा ढोकला तो बहुत बार ट्राई किया होगा, लेकिन क्या कभी आपने वाइट ढोकला ट्राई किया है? खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप हरी चटनी, लहसुन की चटनी या तो केचप के साथ खा सकते हैं। तो इवनिंग स्नैक या तो गेट टुगेदर के लिए परफेक्ट रेसिपी है। तो चलिए बनाते हैं वाइट ढोकला। इसके लिए हमें लेने हैं ये छोटे वाले चावल, तो खिचड़ी चावल भी इसे बोलते हैं। और ये हमें लेना है तीन पार्ट, और उड़द दाल लेंगे और ये हमें लेना है वन पार्ट। और इसके साथ हम डाल देंगे मेथी दाना आधी चम्मच जितना। तो रेशियो इसका यही रहेगा थ्री इज टू वन. तीन कप हमें लेना है चावल और एक कप हमें लेना है उड़द दाल। तो चलिए इसमें हम पानी डाल के इसे हम रिंस कर लेंगे जब तक कि जो पानी है वो एकदम साफ़ हो जाए। तो चलिए दाल और चावल अच्छे से वॉश हो चुके हैं। तो इसका हमें ढोकला बैटर बनाना है, तो इसे हमें सोक करके रखना पड़ेगा। तो छः घंटे के लिए इसे हम सोक करके रखेंगे मिनिमम, ताकि जो दाल और चावल है बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो जाए, तभी एक स्मूथ बैटर बनेगा इसका। तो यहाँ पे हमारे दाल और चावल एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। अभी इसका जो पानी है ये हम निकाल लेते हैं। और यहाँ पे मेरे पास है पोहा वन फोर्थ कप जितना, इसे सिर्फ पाँच मिनट के लिए भिगो के रखेंगे। तो अभी ये जो मिक्सी जार है इसमें हम डाल देंगे हमारे भिगोए हुए दाल चावल और इसके साथ हम डाल देंगे भिगोए हुए पोहा। तो पोहा डालने से हमारे जो वाइट ढोकला है ये एकदम सॉफ्ट बनेंगे। और इसके साथ ही जाएगा वन फोर्थ कप जितना दही, खट्टा दही हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। और पानी डाल देंगे वन फोर्थ कप जितना। सभी चीज़ों को हमें ब्लेंड करना है एकदम स्मूथ, इसमें कोई भी दरदरापन नहीं रहना चाहिए। तो चलिए ढोकला बनाने का जो बैटर है वो तैयार है, इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं जो बैटर है ये एकदम स्मूथ है और साथ में गाढ़ा भी है। और अभी इस बैटर को हमें फर्मेंट करने के लिए रखना है, तो इसे हम गर्म जगह पे रख देंगे फर्मेंट होने के लिए मिनिमम बारह घंटे के लिए। तो चलिए बारह घंटे के बाद देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं बैटर एकदम बढ़िया तरीके से फर्मेंट हो चुका है और इसमें से जो हम ढोकला बनाएंगे वो एकदम जालीदार बनेगा। तो चलिए फ्लेवर के लिए इसमें हम डाल देंगे क्रश किया हुआ अदरक और मिर्ची, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और एक बड़ा चम्मच इतना तेल डालेंगे ताकि जो ढोकला है वो एकदम मेल्ट इन माउथ बने, चिपके नहीं गले में। मिक्स कर लेते हैं। अब ये जो बैटर है इसको हम डिवाइड कर लेते हैं। एक थाली लेंगे और इसे अब तेल से ग्रीस कर लेंगे।
और ये जो बैटर है, इसमें हम डाल देंगे Eno fruit salt half teaspoon जितना, या तो आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, एक चुटकी जितना। थोड़ा सा इसके ऊपर हम नींबू का रस डालेंगे ताकि जो इनो है वो एक्टिवेट हो जाए। तो इनो को एक्टिवेट करने के लिए एक ही डायरेक्शन में इसे हमें इस तरह से विस्क करना है। इससे जो बैटर होगा वो एकदम लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा। आप देख सकते हैं जो बैटर है फूल चुका है और ये एकदम लाइट बन चुका है। तो चलिए इसे हम इस थाली में ट्रांसफ़र कर देते हैं और बैटर को हम स्प्रेड कर लेते हैं। थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर इसके ऊपर हम छिड़क देंगे और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और इसे हमें करना है स्टीम। तो पानी को ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो चलिए जो थाली है इसे हम स्टीमर में प्लेस कर लेते हैं। ढक्कन बंद कर देंगे और इसे हमें स्टीम होने देना है 10 मिनट के लिए। तो 10 मिनट के बाद हमारा जो ढोकला है ये बढ़िया तरीके से स्टीम हो चुका है और ये एकदम ही टेस्टी लग रहा है अभी से। तो ये हल्का सा गर्म है, इसमें हम कट्स लगा लेते हैं। तो चलिए इसके लिए हम एक टेम्परिंग बना लेते हैं। तो एक फ्राइंग पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल, दो चम्मच जितना। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे राई, जीरा, सफ़ेद तिल, हींग, कड़ी पत्ते। तो चलिए इस तड़के को हम गर्मा गर्म ढोकले के ऊपर ड्रिजल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर लीजिए। वीडियो को शेयर करना भी ना भूलिएगा। कमेंट में यमी टाइप ज़रूर करिए ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। और ऐसी टेस्टी रेसिपी के लिए जल्दी से मेरे पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारा जो वाइट ढोकला है वो तैयार है। और ये जो ढोकला है इसे गर्मा गर्म खाने में ही मज़ा आता है। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। जल्द मिलेंगे ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।